नमस्कार, मैं हूं शशांक लखेरा और एक सैड न्यूज़। हाल ही में आपको पता होगा कि jammu kashmir में आईडी ब्लास्ट हुआ है। इसमें करीब एक लोग की जो है डेथ हो गई है, इसके अलावा 15 पीपल जो है इंजर्ड हो गए हैं। और दुनिया के किसी भी कोने में जब टेररिस्ट अटैक होता है, बम ब्लास्ट होता है, तो बुरा लगता है, दुख होता है, क्योंकि इन सब में मासूम लोग जो है मारे जाते हैं। हालांकि ये ब्लास्ट इतनी ज़्यादा इंटेंसिटी का था नहीं, अगर पास में अगर आप देखोगे तो पंजाब में हमको ब्लास्ट देखने को मिला और उस समय पंजाब हाई अलर्ट पे भी था। तो इस पे आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा। ये आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस का है, Jammu Kashmir one killed fifteen injured in Udhampur blast. तो उधमपुर के जो कोर्ट कॉम्प्लेक्स है उस पर ये ब्लास्ट को जो है कंडक्ट किया गया और आईडी ब्लास्ट था, उतनी हाई इंटेंसिटी थी नहीं। लेकिन अब आप यहाँ पे ये बोलोगे कि इसकी जिम्मेदारी जो है किसने ली है, तो काफी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज थ्रू कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, ऐप को डाउनलोड करना होगा, फिर आपको साइन अप करना है, आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो Demo लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन पे आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा M M academy dot in यह हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी लॉग इन कर सकते हो। Now first of all तो मैप में समझ लो कि हम किस जगह की जो है बात कर रहे हैं। तो ये हमारे इंडिया का मैप है और इसमें हम जूम इन करते हैं jammu kashmir की तरफ। तो jammu kashmir में आपको उधमपुर जो है देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखो तो बेसिकली ये जो है उधमपुर है। अब उधमपुर जो है वहीं पे आपको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी देखने को मिलेगा, तो बेसिकली कटरा के पास ही। अब ये जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है यहीं पे जो है इस बम ब्लास्ट को कंडक्ट किया गया है और इस ब्लास्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट ने। ना अगर हम मेनली Jammu रीजन की बात करें तो सिर्फ Jammu रीजन में हमको जो है ये ब्लास्ट पहली बार देखने को मिल रहा है पिछले सात सालों में। मतलब अगर आप पास्ट सेवन ईयर्स में देखोगे तो Jammu में कोई भी टेररिस्ट अटैक हमको देखने को नहीं मिला। मेनली मैं Jammu की बात कर रहा हूँ, लेकिन वहीं अगर हम कश्मीर रीजन की बात करें तो पिछले अगर आप कई सालों में देखोगे तो कई सारे जो टेररिस्ट अटैक हैं वो हमको जो है कश्मीर रीजन में देखने को मिलते हैं। Jammu रीजन में जो मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो उतने ज़्यादा एक्टिव नहीं है, लेकिन अगर आप कश्मीर रीजन में देखोगे तो कश्मीर रीजन में आसानी से जो है उनको छिपने की जगह मिल जाती है, वो आम लोगों के बीच में जो है यहाँ पे छुप जाते हैं। इसी वजह से कश्मीर में आपको काफ़ी सारे मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन और काफ़ी सारे अटैक जो है यहाँ पे देखने को मिलते हैं। और मेनली अगर मैं इस पूरे ऑर्गेनाइजेशन की बात करूँ तो ये जो यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट है असम में भी जो है ये ऑपरेट करते हैं, वहाँ का ग्रुप अलग है। लेकिन अगर आप jammu kashmir वाले एरिया पे देखोगे तो आपको यूनाइटेड लिबरेशन फ्रंट देखने को मिलेगा और इसको मेनली फाउंड किया गया था अमानुल्लाह खान ने। ये बेसिकली jammu kashmir लिबरेशन फ्रंट का फाउंडर था ना। लेकिन अब आप यहाँ पे ये बोलो कि मैं इनके बारे में आपको बता क्यों रहा हूँ। देखो मेनली यहाँ पे जब दिसंबर 2001 में इंडियन पार्लियामेंट में टेरर अटैक हुआ था, आप सबको याद होगा कि 2001 में जो टेररिस्ट हैं वो हमारी संसद, हमारी पार्लियामेंट तक जो है घुस आए थे। उस समय जो अमानुल्लाह है उनका नाम 20 वांटेड टेररिस्ट में आया था। और jammu kashmir लिबरेशन फ्रंट का जो फाउंडर है वो काफ़ी समय से इंडिया की जो है लिस्ट में रहा है। इसके अलावा इंटरनेशनल अगर आप देखोगे तो इंटरनेशनली भी जो है इसको जो है ढूंढा जा रहा था, लेकिन 2016 में ही जो है इसकी डेथ हो गई। इनफैक्ट उसके पहले अगर आप देखोगे तो जनवरी 2002 में जो jammu kashmir लिबरेशन फ्रंट का फाउंडर है अमानुल्लाह खान, इसको इंडियन अथॉरिटीज ने जो है सरेंडर करने को कहा था, क्योंकि इंटरनेशनल कोर्ट ने जो है वर्डिक्ट इशू कर दी थी इसके अगेंस्ट में, क्योंकि 2001 में जब टेररिस्ट इंडियन पार्लियामेंट में घुसे थे, इंडियन पार्लियामेंट में एक ह्यूज अटैक जो है हमको देखने को मिला था। नाउ एक्चुअली में 2001 में पार्लियामेंट में किस तरीके से अटैक हुआ था वो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। देखो बेसिकली इसमें जो है काफी सारे जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है उनका जो है इसमें इन्वॉल्वमेंट था, मेनली लश्कर ए तैयबा जिसको हम एलईटी कहते हैं, इसके अलावा जैश ए मोहम्मद, इसके अलावा जो jammu kashmir लिबरेशन फ्रंट है, तो इन सब टेररिस्ट ग्रुप ने मिलकर जो है इस पूरे टेररिस्ट अटैक को कंडक्ट किया था। हालांकि टेररिस्ट जो है पार्लियामेंट के अंदर नहीं जा पाए थे, पूरा अटैक जो है पार्लियामेंट के बाहर हुआ था। 13 दिसंबर 2001 को न्यू दिल्ली में, जहां पे हमको इंडिया का पार्लियामेंट देखने को मिलता है, वहां पे करीब 5 टेररिस्ट जो है जाते हैं और पांचों के पांचों ट्राई करते हैं पार्लियामेंट के अंदर जाने को, लेकिन उनको पार्लियामेंट के बाहर ही जो मार दिया जाता है। इसके अलावा 5 टेररिस्टों के साथ जो हमारी फोर्सेस के पर्सनल थे, इसके अलावा जो गार्डनर था, इनकी भी जो है यहाँ पे डेथ हुई थी। मतलब भारत के वीर जो है 9 लोग यहाँ पे शहीद हुए थे। और जब ये अटैक हुआ तो इंडिया पाकिस्तान का 2001-2002 में एक सबसे बड़ा हमको डिप्लॉयमेंट देखने को मिला इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर पे। एक काफी बड़ा स्टैंड ऑफ हुआ था जिसमें भारत ने भी अपने काफी सारे सोल्जर जो है डिप्लॉय किए थे। इसके अलावा पाकिस्तान ने भी मैसिव लेवल पे जो है डिप्लॉयमेंट कर दी थी इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर पे। इस पे अगर आप देखना चाहते हो तो एक वेब सीरीज भी है स्पेशल ऑपरेशंस, बेसिकली मैंने इसको देखा था डिज्नी हॉटस्टार पे। अगर आप देखना चाहते हो किस तरीके से इन्होंने ब्लास्ट किया था हमारी पार्लियामेंट में, 2001 में ये ब्लास्ट हुआ था, तो वो पूरा जो है वो पूरा आपको डिज्नी हॉटस्टार पे देखने को मिलेगा। स्पेशल ऑपरेशन सीजन 1 में ही जो है इस चीज़ को पूरा बताया गया है। और अगर आप रिसेंट टाइम में देखोगे तो ये दूसरा अटैक है। रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर मोदी की जो सिक्योरिटी है वो ब्रीच हुई। उसके बाद जो है एक पंजाब में भी हमको हाई इंटेंसिटी का बम ब्लास्ट देखने को मिला था, बाहर खड़ी कार को तक जो है यहाँ पे नुकसान हुआ था। इसके बाद अब हमको एक बम ब्लास्ट जो है कोर्ट कॉम्प्लेक्स में देखने को मिल रहा है jammu kashmir के उधमपुर में, और ये जो है उतनी इंटेंसिटी इसकी थी नहीं, लेकिन अभी तक एक पीपल की जो है डेथ हो गई, इसके अलावा 15 इंजर्ड हो गए हैं। और jammu kashmir आपको पता ही है कि एक बहुत ही सेंसिटिव रीजन है, वहाँ पे हमारी बहुत सारी फोर्सेस भी डिप्लॉय रहती हैं, हमारे एयर बेसेस भी हैं। And as you know Jammu Kashmir का जो रीजन है वो हमेशा अलर्ट पे रहता है। तो इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।